अगला प्रश्न कि बिहार राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल, कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन का कितना प्रतिशत है? हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बिहार की वन स्थिति रिपोर्ट 2021। तो आपको पता होगा कि जो वन स्थिति रिपोर्ट है इससे संबंधित पेपर में डेफिनेटली एक से दो प्रश्न देखने को मिलेंगे, तो हम लोग लास्ट टाइम में इसको कवर करने वाले हैं। तो इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे पॉइंट्स को कवर करने की पूरी कोशिश करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे दो तीन पॉइंट्स ऊपर में है, जैसे कि जो वन स्थिति रिपोर्ट है वो किसके द्वारा जारी की जाती है, तो भारतीय वन सर्वेक्षण के द्वारा, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग जो इसके द्वारा प्रति वर्ष, प्रति दो वर्ष पे, ठीक है, प्रति दो वर्ष पे ये जारी किया जाता है, भारत का हो या फिर बिहार का हो या फिर किसी स्टेट का हो, तो ये प्रत्येक दो वर्ष पे जारी किया जाता है। सर्वप्रथम कब किया गया था? सर्वप्रथम 1987 में किया गया था और 2021 की बात करें तो ये 2021 में सत्रहवीं ये रिपोर्ट थी, ठीक है, सत्रहवीं रिपोर्ट थी। और अगर हम बात करें कि वन स्थिति का आंकड़ा एकत्रित करने के लिए, संग्रह करने के लिए किस सैटेलाइट का प्रयोग किया गया था, तो resource sat two, resource sat two satellite का प्रयोग किया गया था। तो ऊपर में सबसे पहले तीन पॉइंट्स आपको ये ध्यान में रखना है। अब देखिए, बात करते हैं कि बिहार में वनावरण कितना है। वनावरण यानी कि वन की बात करते हैं, सिर्फ वनावरण का मतलब कि पूरा वन, ठीक है, जंगल टाइप का, उसके बारे में बात किया जाता है। एक होता है वृक्षावरण, वृक्ष मतलब सिर्फ वृक्ष पेड़, पेड़ की बात करते हैं। तो यहाँ पे बिहार का वनावरण की बात करें तो तिहत्तर अस्सी दशमलव सात नौ किलोमीटर स्क्वायर, तिहत्तर अस्सी दशमलव सात नौ किलोमीटर स्क्वायर, या फिर इसको डायरेक्ट आप याद रखिए तिहत्तर इक्यासी, ठीक है, तिहत्तर इक्यासी। और अगर हम बात करें कि तिहत्तर अस्सी दशमलव सात नौ किलोमीटर स्क्वायर जो है वर्ग मीटर, वर्ग मीटर स्क्वायर, तो इसमें है क्या, तो ये राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का, राज्य का कुल भौगोलिक क्षेत्र कितना है, चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर स्क्वायर। तो चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर स्क्वायर का ये तिहत्तर अस्सी कितना होगा, तो ये है आपका सात दशमलव आठ चार प्रतिशत, सात दशमलव आठ चार प्रतिशत, ये याद रखिएगा। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम वीवीआई बन जाता है। और अगर 2019 की तुलना करें, 2019 की रिपोर्ट की तुलना में वनावरण में कितना वृद्धि हुआ, कितना किलोमीटर में, तो 75 किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई। और अगर यही पूछ ले कि कितना प्रतिशत में वृद्धि हुआ, तो एक दशमलव जीरो तीन प्रतिशत, एक दशमलव जीरो तीन प्रतिशत। तो ये चार चीज़ें यहाँ पे आपको पहले याद रखना है, ठीक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और इससे संबंधित और भी कुछ जानकारी देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे नोट में मैंने एक पॉइंट्स लिखा कि बहुत घने वन, बहुत घने वन की अगर हम बात करें तो कितना किलोमीटर स्क्वायर है। बहुत घने वन या फिर सघन वन कहा जा सकता है, बहुत सघन वन। तो देखिए सघन वन का मतलब समझ लीजिए, अगर मान लीजिए कोई एरिया है, मैंने यहाँ पे बना रखा है पिक्चर समझने के लिए, तो मान लीजिए कोई एक एरिया है यहाँ पे मैं मान लेता हूँ, तो अगर बहुत सघन वन का मतलब क्या है कि इसमें बहुत सारे वन है, बहुत सारे वन है, ठीक है, बहुत सारे मतलब सघन एकदम एकदम घने टाइप के, इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं बहुत घने वन और इसका जो क्षेत्रफल कितना है 333 किलोमीटर स्क्वायर। ये प्रश्न में पूछे जाएंगे कि आपको बताना है कि कुल आ, मतलब भौगोलिक क्षेत्र के अकॉर्डिंग सबसे जो टोटल अगर पूछा जाए कि तो इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि घने वनों, बहुत घने वनों का क्षेत्रफल कितना है, तो आपको याद होना चाहिए कि 333 किलोमीटर स्क्वायर है। और वही अगर मध्यम रूप से घने की बात करें तो मध्यम रूप का मतलब कि इससे थोड़ा सा कम होगा, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, मतलब इससे थोड़ा सा कम, ठीक है, इसके तुलना में थोड़ा सा कम। इसका कितना है तो इसका कितना आपका बत्तीस छियासी किलोमीटर स्क्वायर, बत्तीस छियासी किलोमीटर स्क्वायर। और अगर हम खुला वन की बात करें तो खुला वन में मतलब ज़्यादा घना नहीं है, ना ही ज़्यादा आपका ये मीडियम टाइप का, तो ये नॉर्मल है इस तरह से, जैसे कि घन आप देख सकते हैं, इसके भी तुलना में आपका इस तरह से कहीं कहीं वन है खुला टाइप का, तो ये आपका हो जाएगा सैंतीस बासठ किलोमीटर स्क्वायर, सैंतीस बासठ किलोमीटर स्क्वायर। तो तीनों को अगर हम बात करें तो टोटल यही तीनों मिलाकर के तिहत्तर इक्यासी होता है। तिहत्तर इक्यासी हमने ऊपर में देखा था, तिहत्तर अस्सी दशमलव सात नौ, तो वही टोटल मिलाकर के तिहत्तर इक्यासी कहा जाता है। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि बहुत घने वन कितने हैं, यानी कि बहुत सघन वन तो 333 किलोमीटर स्क्वायर, मध्यम रूप से घने कितने हैं बत्तीस छियासी किलोमीटर स्क्वायर, और खुला वन कितना है तो सैंतीस बासठ किलोमीटर स्क्वायर। तो यही टोटल हो जाता है आपका तिहत्तर इक्यासी किलोमीटर स्क्वायर, और ये टोटल भौगोलिक क्षेत्र का हो जाता है सात दशमलव आठ चार प्रतिशत, राइट। और पिछले वर्ष की तुलना में पचहत्तर किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई है, जो कि अगर प्रतिशत में देखें तो एक दशमलव जीरो तीन प्रतिशत की। तो यहाँ तक तो आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए और अच्छे से सब चीज़ क्लियर होगा। तो इसी बात पे वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा। अब बात करते हैं जो कि सबसे ज़्यादा पूछे जाने की चांसेस जो होती है उसके बारे में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे दो तरीके से, एक तो क्षेत्रफल के अनुसार और एक आपका प्रतिशत के अनुसार। तो देखिए क्षेत्रफल के अनुसार जो जिलों के वनावरण है, जिसमें मतलब कि सबसे ज़्यादा जो जिसमें वनावरण है उसको ऊपर रखेंगे, उसके नीचे, इस तरह से, राइट। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में हम बात करते हैं तो सबसे अधिक तीन जो जिले होंगे, सबसे अधिक वनावरण वाले जो तीन जिले होंगे उनके नाम कैसे होगा, तो कैमूर, पश्चिमी चंपारण और रोहतास, ये तीन जिले। तो देखिए इसमें किलोमीटर स्क्वायर भी याद रखिएगा, हो सकता है इस तरह से भी पूछ ले। तो अगर कैमूर की बात करें तो कैमूर में कितना किलोमीटर स्क्वायर वन है, तो हो जाएगा आपका दस इक्यावन, दस इक्यावन दशमलव पाँच छः, दशमलव के बाद आप वैसे भी छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आप इतना याद रखिए ना, दस इक्यावन, राइट। और अगर पश्चिमी चंपारण की बात करें तो नौ सौ तीन, नौ सौ तीन दशमलव तीन चार किलोमीटर स्क्वायर, और अगर हम रोहतास की बात करें तो छः सौ उनहत्तर दशमलव नौ एक, राइट। तो ये तीन आपका हो गया क्षेत्रफल के अनुसार जिलों का सबसे ज़्यादा यानी कि वनावरण वाले ज़िले, ये हो गया। और सबसे कम में भी याद रखना है, सबसे कम, तो सबसे कम देखिए क्या है, शेखपुरा एक दशमलव एक नौ किलोमीटर स्क्वायर, अरवल की बात करें तो चार दशमलव एक चार किलोमीटर स्क्वायर और जहानाबाद आपका हो जाएगा चार दशमलव चार तीन किलोमीटर स्क्वायर। तो शेखपुरा, अरवल और जहानाबाद नीचे से सबसे कम वाले, सबसे कम वनावरण वाले जिले हो गए और सबसे अधिक में हो गया आपका कैमूर, पश्चिमी चंपारण, रोहतास। तो यहाँ पे दो चीज़ों को ध्यान रखना है, दोनों को। ये था आपका क्या, क्षेत्रफल के अनुसार। अब इसी तरह से आपका होगा एक प्रतिशत के अनुसार। तो प्रतिशत के अनुसार भी देखिए, प्रतिशत के अनुसार सबसे अधिक तीन जिले कौन से हैं प्रतिशत के अनुसार, वनावरण की हम बात कर रहे हैं, वनावरण की, राइट। तो यहाँ पे देखिए क्या, कैमूर में हो जाएगा, जमुई में और नवादा में। कैमूर, जमुई, नवादा। तो कैमूर में क्या है, इकतीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत, इक्कीस दशमलव तीन चार प्रतिशत जमुई में हो गया और नवादा में बीस दशमलव सात दो प्रतिशत। तो प्रतिशत के अनुसार सबसे अधिक वनावरण वाले जो जिले हैं उसके बारे में। और सबसे कम में यहाँ पे देख लीजिए, उसमें भी शेखपुरा था, इसमें भी शेखपुरा है, उसमें भी कैमूर टॉप पे था, इसमें भी कैमूर टॉप पे है। तो शेखपुरा हो गया, वहाँ पे आपका क्या था, अरवल था, यहाँ पे आपका हो जाएगा बक्सर और नीचे सिवान हो जाएगा, उसमें जहानाबाद था। तो शेखपुरा, बक्सर और सिवान, शेखपुरा, बक्सर और सिवान नीचे से हो गए तीन जिले। तो दोस्तों आई होप कि यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और आपको अच्छे से क्लियरली समझ में आएगा। अगर आप कहेंगे तो हम इस पर एक पार्टिकुलर एमसीक्यू भी आपको प्रोवाइड करा देंगे ताकि आपको ये क्लियरली समझ में आ जाए, सारा टॉपिक अच्छे से कवर हो जाए, ठीक है। तो आप लोग बताइएगा, अगर एमसीक्यू देखना चाहेंगे तो अच्छी बात है, अदरवाइज आप कहीं और से भी एमसीक्यू लगा सकते हैं। अगला प्रश्न है कि 2019 की तुलना में वनावरण में सर्वाधिक वृद्धि करने वाला जो जिला है वो कौन सा है? तो ये प्रश्न पूछा जा सकता है। सर्वाधिक वृद्धि करने वाला जो जिला है वो बांका, दूसरे नंबर पे जमुई और तीसरे नंबर पे गया, ठीक है। सर्वाधिक वनावरण में वृद्धि करने वाला जो जिला होगा बांका, दूसरे नंबर पे जमुई और तीसरे नंबर पे आपका गया, ये याद रखेंगे। अब बात करते हैं हम लोग वृक्षा वृक्षावरण में, ठीक है। तो बिहार में वृक्षावरण भारत की वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार बिहार में कितने क्षेत्र पर वृक्षावरण है? तो वृक्षावरण देखिए दो तीन चार एक, ठीक है, दो तीन चार एक, दो तीन चार एक, तेईस इकतालीस किलोमीटर स्क्वायर। अब ऊपर हमने देखा था जो तिहत्तर अस्सी क्या था, वो था आपका वनावरण, यानी कि वन टाइप के, जंगल टाइप के। लेकिन इसमें सिर्फ और वृक्षावरण की बात करें यानी कि वृक्ष, ठीक है। तो तेईस सौ इकतालीस किलोमीटर स्क्वायर जो राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना है, दो दशमलव चार आठ प्रतिशत, यानी कि जो चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर स्क्वायर हम देखते हैं उसका ये कितना है, उसका सिर्फ और सिर्फ दो दशमलव चार आठ प्रतिशत है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ याद रखना है। ऊपर में हम देखा था तिहत्तर अस्सी दशमलव तिहत्तर अस्सी दशमलव सात नौ जो कि कितना था सात दशमलव आठ चार प्रतिशत, ये आपका तेईस इकतालीस और कितना है दो दशमलव चार आठ प्रतिशत। और 2019 की रिपोर्ट के तुलना में वृक्षावरण में कितना वृद्धि हुआ है, तो तो 338 किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि दर्ज की गई है। ये एकदम वीवीआई रहने वाला है, 338 किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि दर्ज की गई है। 338 था और 333 हमने क्या देखा था, तो 333 हमने देखा था सघन वन। सघन वन कितने हैं, तो 333 किलोमीटर स्क्वायर था, बत्तीस छियासी था, तो वो भी याद रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं हम लोग इसके आगे के कुछ पॉइंट्स, जैसे कि शॉर्ट्स में समझने के लिए अगर हम बात करें, जो दोनों चीज़ें आपने देखा तो मैंने दोनों चीज़ों को यहाँ पे लगा रखा है ताकि आपको एक सामने दोनों देखने से थोड़ा सा समझ में आए कि हाँ कैसे क्या है। तो वनावरण हमने क्या देखा, तिहत्तर इक्यासी यानी तिहत्तर अस्सी दशमलव सात नौ, तो डायरेक्ट यहाँ पे तिहत्तर इक्यासी है, तो वनावरण हो गया आपका इतना। और वृक्षावरण की बात करें तो तेईस इकतालीस किलोमीटर स्क्वायर। प्रतिशत कितना है, प्रतिशत आपका होता है टोटल भौगोलिक क्षेत्र का सात दशमलव आठ चार प्रतिशत और वृक्षावरण के प्रतिशत दो दशमलव चार आठ प्रतिशत। और वृद्धि कितना हुआ, यानी कि पिछले वर्ष की तुलना में 2019 की तुलना में 2021 में टोटल वृद्धि कितना हुआ था, 75 किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई थी। जबकि वृक्षावरण में कितना वृद्धि हुआ था, तो 338 किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई थी। अब यहीं पे बात करिए, देखिए टोटल क्षेत्रफल कितना हो जाता है, तो इन दोनों को जोड़ देंगे, इसका और इसका जोड़ देंगे तो देखिए निकल जाएगा संतानवे बाईस। तो आप डायरेक्ट भी डाटा याद रखिएगा संतानवे बाईस, अगर याद रहेगा तो ये दोनों आपको ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अदरवाइज़ आपको कोई दिक्कत नहीं, दोनों को ऐड करके काम चला सकते हैं। ठीक है, कुल प्रतिशत, अब इन दोनों को प्रतिशत जोड़ देंगे हम तो आपका दस बत्तीस प्रतिशत ये हो जाएगा, यानी दस दशमलव तीन दो प्रतिशत। और कुल वृद्धि बात करें तो पचहत्तर ये, तीन सौ अड़तीस ये, इसको जोड़ देंगे तो चार सौ तेरह किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हो गई दोनों में। तो आई होप कि फ्रेंड्स आपको सब चीज़ क्लियरली समझ में आ गया होगा। और अब देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि बहुत घने वन की बात करें, जैसे कि ऊपर में सघन वन जो देखे थे बहुत घने वन 333 किलोमीटर स्क्वायर, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो घने वाले जो जिले हैं वो कौन सा है, तो सबसे ज़्यादा पश्चिमी चंपारण में, और मध्यम वर्ग वाले जो घने वन है उसमें भी पश्चिमी चंपारण है, और खुले वन में बात करें तो खुले वन में आपका कैमूर हो जाएगा। तो बस आपको वन स्थिति रिपोर्ट से इतनी ही सारी जानकारी याद रखनी है, एग्जाम्स के लिए काफ़ी है, एनफ है। अब आपको कमेंट करके ये बताना है कि वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल रहा। अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, और साथ ही साथ चैनल को यार सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर सेट कर लीजिएगा, ताकि हमारी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए सबसे पहला प्रश्न क्या बनता है कि बिहार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं। बिहार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं। पाँच से सात सेकंड का समय आपको मिलेगा सोचने के लिए, उसके बाद राइट आंसर गेस करिए और हो सके तो राइट आंसर कमेंट करते चलिए। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पर्णपाती या फिर पतझड़ वाले वन। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, हम ऑप्शन ए को टिक करेंगे कि बिहार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, तो पर्णपाती और या फिर पतझड़ वाले वन, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। चलिए उसके बाद हम यहाँ पे देखते हैं सेकेंड क्वेश्चन। याद रखिएगा कि बिहार में सदाबहार वन नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न कि बिहार राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल, कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन का कितना प्रतिशत है? समस्त वन का कितना प्रतिशत है?
तो ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा कि बिहार राज्य में कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन वन क्षेत्र का प्रतिशत है, वन क्षेत्र का, यानी कि वनावरण की बात करते हैं, वनावरण की बात यहाँ पे की जा रही है। तो आपको बताया गया था कि टोटल कितना होता है, तिहत्तर अस्सी दशमलव, यहाँ पे मैं लिखता हूँ तिहत्तर अस्सी दशमलव सात नौ किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये कितना होता है, तो ये टोटल भौगोलिक क्षेत्र का यानी जो चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है उसका ये कितना है, तो सात दशमलव आठ चार प्रतिशत, ठीक है। तो सात दशमलव आठ चार प्रतिशत यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। अगर यहाँ पे वृक्षावरण की बात करता है तब हम वहाँ पे प्रतिशत दो दशमलव चार आठ करते हैं। तो फिलहाल राइट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे देखिए कि वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में लगभग तिहत्तर अस्सी दशमलव सात नौ वर्ग किलोमीटर स्क्वायर का वनावरण है, वनावरण है, ठीक है, जो कि राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग सात दशमलव आठ चार प्रतिशत है। उसके बाद यहाँ पे आता है आपका, यहाँ पे एक और हमने टॉपिक को इंक्लूड किया जिसमें बहुत ही कम मतलब क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा, एप्लीकेशन और वेब पोर्टल से, ठीक है। तो बस ध्यान से दो चार क्वेश्चंस हैं इंपॉर्टेंट वाले, आप उसको भी देख लीजिएगा। जैसे कि मोबाइल ऐप इंद्रव्रज, इंद्रव्रज किससे संबंधित है, तो इंद्रव्रज का संबंध हमने किससे देखा था, आपको बताया गया था कि इसको ये जो है वो किस विभाग के द्वारा लॉन्च किया गया, आपदा प्रबंधन विभाग। तो यहाँ पे हम करेक्ट आंसर करेंगे कि बिजली गिरने की जो चेतावनी है इससे संबंधित था ये Indravraj. Right answer option B को टिक करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, हाल ही में बिहार सरकार के द्वारा शुरू किए गए ई निश्चय पोर्टल, ई निश्चय पोर्टल का संबंध किससे है, तो ई निश्चय पोर्टल का संबंध हो जाता है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यहाँ पे हर घर नल का जल पक्कीकरण योजना से संबंधित है, जिसको पंचायती राज विभाग के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। तो right answer will be option A, ठीक है ना। चलिए उसके बाद आता है हमारा 2019 की रिपोर्ट की तुलना में 2021 में बिहार के वनावरण में 75 वर्ग किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई है। ध्यान दीजिएगा, वनावरण की बात की जा रही है, कितना वृद्धि हुआ है, 75 किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुआ है, जो पिछले रिपोर्ट की तुलना में कितना प्रतिशत अधिक है। बहुत अच्छा सवाल है, गेस करिए। तो आपको बताया गया था सारी चीज़ें कितना बढ़ा है, तो एक दशमलव जीरो तीन प्रतिशत बढ़ा है, यहाँ पे सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला सवाल है कि बिहार का सबसे अधिक प्रतिशत वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है। प्रतिशत की बात कर रहा है, प्रतिशत वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए कैमूर, ठीक है। कैमूर बिल्कुल सही आंसर है, इसे याद रखना है। देखिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि बिहार में सबसे अधिक प्रतिशत क्षेत्रफल वाला जो जिला है वो कैमूर है, जिसमें कुल भूभाग का इकतीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत है। और उसी तरह से सेकंड नंबर पे क्या आता है, सेकंड नंबर पे आता है प्रतिशत के अकॉर्डिंग में जमुई आता है। जमुई कितना प्रतिशत हो जाता है इसका है आपका इक्कीस दशमलव तीन चार प्रतिशत। और उसके बाद हम कह सकते हैं नवादा, ठीक है, नवादा, और इसमें कितना है तो इसका लगभग बीस दशमलव सात दो प्रतिशत होता है। तो ये तीन चीज़ आपको याद रखना है जो कि प्रतिशत के अकॉर्डिंग कैमूर, जमुई और नवादा, ठीक है। चलिए अगला सवाल क्या कह रहा है कि क्षेत्रफल के आधार पर सर्वाधिक वन आवरण वाले बिहार के तीन सबसे जो कि जिले कौन से हैं, तो बताइए। क्वेश्चन है कि सर्वाधिक वन आवरण वाले क्षेत्रफल के आधार पर, ध्यान दीजिएगा क्षेत्रफल के आधार पर बात की जा रही है। तो क्षेत्रफल के आधार पर क्या होता है, एक तो पहला कैमूर होगा, दूसरा पश्चिमी चंपारण और तीसरा रोहतास, यानी सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, ए को टिक करेंगे। ये सभी चीज़ें मैंने आपको कल वाली वीडियो में अच्छे तरीके से बता दिया। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं आपको सबसे पहले रिकमेंड करूँगा कि आप उस वीडियो को देख लीजिए, अच्छे तरीके से समझ लीजिए, उसके बाद यहाँ पे सेट लगाइए, काफ़ी अच्छे तरीके से क्लियरली समझ में आएगा। आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करेंगे और साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। उसके बाद हमारा अगला सवाल बनता है कि बिहार के न्यूनतम वन क्षेत्र वाले तीन जिले कौन से हैं? ध्यान दीजिएगा, बिहार के न्यूनतम वन क्षेत्र वाले तीन जिले कौन से हैं? तो यहाँ पे क्षेत्र की बात की जा रही है, तो बताइए क्या, क्या होगा राइट आंसर। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शेखपुरा, अरवल और जहानाबाद। प्रतिशत की बात करता है तब हम वहाँ पे अलग करते हैं, लेकिन यहाँ पे शेखपुरा, अरवल और जहानाबाद राइट आंसर हो जाएगा, C will be correct answer. ठीक है, चलिए इसके बाद अगला सवाल है कि बिहार में सर्वाधिक वन प्रतिशत वाले तीन जिले कौन से हैं? सर्वाधिक वन वाले तीन प्रतिशत जिले, ऊपर मैंने आपको बताया था कैमूर, जमुई, नवादा। कैमूर, जमुई, नवादा कहाँ पे है? तो कैमूर, जमुई और नवादा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी को टिक करेंगे। ठीक है, इसके बाद अगला सवाल, ई लॉट्स पोर्टल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? ई लॉट्स पोर्टल, तो ई लॉट्स पोर्टल का संबंध किससे? पोर्टल और जो कि एप्लीकेशन संबंधित में मैंने वीडियो आपको प्रोवाइड करा दी है, आप जाकर के उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। हो सके तो मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो ई लॉट्स पोर्टल का संबंध हो जाता है शिक्षकों एवं विद्यालयों के लिए ई पुस्तकालय का निर्माण करना। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और अगर हम बात करें कि ई लॉट्स पोर्टल जो वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया, तो बिहार शिक्षा परियोजना जो परिषद है इसके द्वारा लॉन्च किया गया। इसके बाद अगला सवाल है कि ई संबंधन जो पोर्टल है, सॉरी ई संबंधन पोर्टल है, इसका संबंध बताइए कि किससे होगा। ई संबंधन पोर्टल का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है शिक्षा से। ठीक है, शिक्षा से, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। इसके अंतर्गत राइट टू एजुकेशन के द्वारा निजी स्कूलों में पचहत्तर प्रतिशत गरीब बच्चों के नामांकन की जो कि जानकारी यहाँ पे संबंध रखता है, तो ए हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद अगला सवाल है, वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में न्यूनतम वन प्रतिशत वाले तीन जिले कौन से हैं? ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पे बात की जा रही है कि न्यूनतम वन प्रतिशत वाले तीन जिले कौन से हैं, तो प्रतिशत के अकॉर्डिंग आपको बताना है। तो सबसे तीन जो जिले होंगे वो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी शेखपुरा, बक्सर और सिवान। शेखपुरा, बक्सर और सिवान, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल कि बिहार सरकार ने आशा कार्यकर्ताओं के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है ताकि उन्हें उनका भुगतान नियम नियमित रूप से मिल सके, यानी आशा कार्यकर्ताओं से संबंधित है, बताइए कि कौन सा पोर्टल।
तो अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन ए को टिक किया तो बिल्कुल सही जवाब है अश्विनी पोर्टल। अश्विनी पोर्टल का संबंध ऑप्शन ए हो जाएगा। इसके बाद अगला सवाल कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में कुल वृक्षावरण कितना है? ध्यान दीजिएगा, कुल वृक्षावरण कितना है। ऊपर हमने देखा था क्या, वनावरण, तो यहाँ पे है वृक्षावरण। तो वृक्षावरण के अंतर्गत कितना आता है? अगर आपने ऑप्शन सी को टिक किया तो आपका आंसर गलत है, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि तिहत्तर सॉरी तेईस इकतालीस होता है, दो तीन चार एक, तेईस इकतालीस ऑप्शन बी को टिक करेंगे, ठीक है, option B is the correct answer. तो आई आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ रहा होगा। और अगर ये बात करें कितना प्रतिशत होता है तो प्रतिशत है दो दशमलव चार आठ प्रतिशत, ठीक है, दो दशमलव चार आठ प्रतिशत। इसके बाद अगला सवाल देखिए क्या है कि वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में वनावरण एवं वृक्षावरण का कुल प्रतिशत कितना है? वनावरण और वृक्षावरण दोनों को मिलाकर के कुल कितना प्रतिशत है? तो वनावरण कितना प्रतिशत बताया गया था आपको? ये बताया गया था सात दशमलव आठ चार प्रतिशत, ठीक है। और वृक्षावरण अभी जस्ट मैंने आपको बताया दो दशमलव चार आठ प्रतिशत। तो दोनों को ऐड कर लेंगे तो कितना हो जाएगा? दोनों को ऐड करेंगे तो दस बत्तीस यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, ठीक है, दस बत्तीस ऑप्शन डी को टिक करेंगे, ठीक है। तो दोनों को ऐड करना है, सिंपल सी बात है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगला सवाल क्या है, आर्थिक बिहार जो सर्वेक्षण है इसके अनुसार बिहार में सर्वाधिक वर्षा किस जिले में होती है? 2021 के अकॉर्डिंग जो अभी भी रिपोर्ट आई है उसमें बताया गया कि सर्वाधिक वर्षा किस जिले में होती है। तो सर्वाधिक वर्षा होता है ऑप्शन सी, यानी कि किशनगंज में, किशनगंज। और सबसे कम कहाँ पे होता है? सबसे कम आप कमेंट करके भी जल्दी से बताइए, उसके बाद हम आगे क्वेश्चन देखेंगे। इसके बाद अगला सवाल है कि बिहार में सर्वाधिक वर्षा कहाँ के मानसून से प्राप्त होती है? बिहार में सर्वाधिक वर्षा कहाँ के मानसून से प्राप्त होती है? तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हम सी डी को टिक करेंगे कि बंगाल की खाड़ी से, ठीक है, बंगाल की खाड़ी से। आ, आपको बिहार की जो जलवायु है उस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है, आप जा कर के देख लीजिएगा। चलिए उसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका आ ही गया कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार बिहार में सबसे कम वर्षा किस जिले में दर्ज की गई है? तो सबसे कम वर्षा दर्ज की गई है कहाँ पे? अरवल में। अरवल ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। अगर आपने ऑप्शन ए को टिक किया है तो बहुत सही है। चलिए देखिए यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मैंने नोट डाउन किया, जैसे कि सबसे कम सात सौ उनहत्तर एम एम वर्षा अरवल में दर्ज की गई है। वर्ष 2020 में राज्य में 38 जिलों में राज्य का जो औसत वर्षा रहा कितना है? तेरह पचासी एम एम वर्षा रिकॉर्ड दर्ज की गई है। लेकिन सबसे कम कहाँ पर आपका रहा? तो सात सौ उनहत्तर एम एम अरवल में। अगला सवाल है कि बिहार के कौन सा विभाग के द्वारा सुविधा ऐप, ठीक है, सुविधा ऐप जारी किया गया जिसमें उपभोक्ता तथा नया बिजली कनेक्शन, online बिजली भुगतान इत्यादि संबंधी सूचनाएं प्राप्त कर सकता है। तो सुविधा ऐप को किसने लॉन्च किया है? नाम से ही यहाँ पे आपने देख लिया होगा, क्लियर हो गया होगा कि नया बिजली कनेक्शन लेना है तो यानी ये आपका ऊर्जा विभाग से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसके बाद वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? बताइए कौन सा कथन सही है?
तो चलिए हम पढ़ते हैं। वन स्थिति रिपोर्ट जो है वो प्रत्येक वर्ष दो वर्षों पर जारी होता है, तो यहाँ पे प्रत्येक वर्ष लिखा गया, इसलिए ये पॉइंट आपका गलत हो गया। सेकेंड पॉइंट की 2021 की यह रिपोर्ट सत्रहवीं रिपोर्ट थी, तो ये बिल्कुल सही है, सत्रहवीं रिपोर्ट आई है। और पहली बार यह रिपोर्ट 1986 में जारी किया गया था, ये पॉइंट गलत है क्योंकि पहली बार ये रिपोर्ट उन्नीस सौ सतासी में जारी किया गया था, राइट। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। ऑप्शन हम यहाँ पे किसे टिक करेंगे, बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। चलिए अगला सवाल क्या है कि बिहार के उत्तरी मैदान में पश्चिमी चंपारण जिले में मुख्य रूप से कौन सा वन पाया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको अच्छे से ध्यान ध्यान दीजिएगा और समझिएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि बिहार के उत्तर मैदान के पश्चिमी चंपारण जिले में मुख्यतः कौन सा वन पाया जाता है। तो इसमें जो वन मिलता है हमें ऑप्शन बी, आर्द्र पर्णपाती वन। आर्द्र पर्णपाती वन ऑप्शन बी को ठीक करेंगे। बात यहाँ पे पश्चिमी चंपारण की की जा रही है, ध्यान दीजिएगा। देखिए इस बात को समझने के लिए हम यहाँ पे अच्छे तरीके से समझते हैं कि बिहार पर्णपाती साल वनों के मामले में समृद्ध है। किस प्रकार के? साल वनों के मामले में, जो मुख्यतः रोहतास, औरंगाबाद, कैमूर, नवादा, जमुई, मुंगेर, बांका और गया जैसे दक्षिण बिहार में पाए जाते हैं। कौन? पर्णपाती वन। ठीक है, पर्णपाती साल वन कहाँ पर? दक्षिण बिहार में पाए जाते हैं। वहीं उसके बाद यहाँ पे कि वहीं उत्तरी मैदान के पश्चिमी चंपारण जिले में आर्द्र पर्णपाती वन पाए जाते हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि उत्तर बिहार में आर्द्र पर्णपाती वन, जबकि दक्षिण बिहार में शुष्क पर्णपाती वन पाया जाता है। यानी कि बिहार में दो प्रकार के वन देखने को मिलता है, एक तो आपका मतलब वन तो एक ही प्रकार का है पर्णपाती, ठीक है, या फिर इसको हम कहते हैं कि आर्द्र पर्णपाती उत्तर में और दक्षिण में क्या होता है, सिर्फ शुष्क पर्णपाती। तो ये इंपॉर्टेंट है। और क्वेश्चंस में पूछा गया था पश्चिमी चंपारण, जो कि पश्चिमी चंपारण आपका पड़ता है किधर, उत्तर में, उत्तर, उत्तर बिहार में। तो उत्तर बिहार में आर्द्र पर्णपाती, इसलिए सही आंसर हमने उत्तर बिहार में आर्द्र पर्णपाती वन को टिक किया था। तो आई होप कि चीज़ समझ में आया होगा और ये एकदम वी वी आई पॉइंट है, तो आप इसको अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा, हो सके तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल ये कह रहा है कि जल जीवन हरियाली मिशन के तहत 21-22 में बिहार में कितने पौधे लगाने का लक्ष्य था, कितने पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया था। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ढाई करोड़, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, ढाई करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया था। तो क्या ये लक्ष्य पूरा हुआ या नहीं हुआ? तो चलिए हम यहाँ पे समझते हैं कि जल जीवन हरियाली मिशन के तहत 2021 के लिए जो कि कह सकते हैं दो दशमलव पाँच एक करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य तय किया गया था, लेकिन लक्ष्य से आगे बढ़कर के तीन दशमलव नौ दो करोड़ पौधे लगाए गए। इस मिशन के तहत 21-22 में पाँच करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य है। नवंबर 2021 तक तीन दशमलव आठ आठ पौधे लगाए जा चुके हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, तो माफ़ी चाहेंगे, यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या होना चाहिए था, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, क्योंकि क्वेश्चंस में पूछा गया था इक्कीस बाईस, इक्कीस बाईस के अकॉर्डिंग क्या है, लक्ष्य पाँच करोड़ लक्ष्य लगाने का पौधे का रखा गया, और जबकि हमने आंसर जो आपको बता दिया है वो बीस इक्कीस के अकॉर्डिंग था ढाई करोड़। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा ऑप्शन आपका मैच मैंने गलती कर दिया, ऑप्शन बी होगा क्योंकि पाँच करोड़ का लक्ष्य होगा इक्कीस बाईस के अकॉर्डिंग। पाँच करोड़ का लक्ष्य अभी तक कितना हो चुका है, तीन दशमलव आठ आठ पौधे, आठ आठ करोड़ जो कि पौधे ये लगाए जा चुके हैं। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी को टिक करेंगे पाँच करोड़। माफ़ी चाहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला सवाल देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही है? निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही है? तो समाधान ऐप को किसने लॉन्च किया था? निर्वाचन आयोग ने जानकारी देने के लिए जो 2021 में चुनाव हुआ उसके अकॉर्डिंग ये निर्वाचन आयोग ने इसको लॉन्च किया था आम जनता को इसके बारे में सूचना देने के लिए। स्वच्छता ऐप को पटना नगर निगम ने निःशुल्क पार्किंग के लिए इसको लॉन्च किया था स्वच्छता ऐप। और सुविधा ऐप को किसने लॉन्च किया? तो ऊर्जा विभाग ने, ऊपर हमने देखा था सुविधा ऐप। तो यहाँ पे तीनों के तीनों बिल्कुल सही है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसके बाद अगला सवाल बनता है कि वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार वनावरण और वृक्षावरण में कुल कितने किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई है? बहुत अच्छा सवाल है। ऊपर मैंने देखा था प्रतिशत जो कि दस दशमलव तीन दो प्रतिशत। अब यहाँ पे आपको बताना है कि कितना किलोमीटर स्क्वायर में वृद्धि हुई है दोनों को मिला करके, वनावरण और वृक्षावरण दोनों को मिला दिया था कितना किलोमीटर। तो हमने ये देखा है कि वनावरण में टोटल पचहत्तर किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई है, जबकि वृक्षावरण में हो गया आपका तीन सौ अड़तीस, तीन सौ अड़तीस। तो आठ पाँच तेरह, तो ऐसे जोड़ों को जोड़ेंगे तो लास्ट में तीन ही वाला ये आपका हो जाएगा चार सौ तेरह किलोमीटर स्क्वायर की वृद्धि हुई है दोनों को मिला करके, और यही था आपका प्रतिशत में दस दशमलव तीन दो प्रतिशत। देखिए आज की इस वीडियो का आखिरी सवाल है कि वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार बिहार में मध्यम वर्ग के घने वन के अनुसार शीर्ष जिला कौन सा है? तो मैंने आपको बताया था कि मध्यम वर्ग के घने जो वन है उसके अकॉर्डिंग कौन सा जो कि जिला टॉप पर था, तो पश्चिमी चंपारण। और घने वन में, सबसे घने वन में बात करें तो उसमें भी आपका पश्चिमी चंपारण टॉप पे है, मध्यम वर्ग में भी टॉप पे, लेकिन अगर खुले वन में बात करें तो खुले वन में कैमूर हो जाता है। तो यहाँ पे फिलहाल सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। ठीक है, ए बिल्कुल सही आंसर बनता है।